Welcome to next exam. आज है 27 दिसंबर 2022 और 27 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की पीडीएफ आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में पहला वीर बाल दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 26 दिसंबर को पहला वीर बाल दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रकाश पर्व 2022 पर प्रधानमंत्री मोदी ने घोषणा की कि 26 दिसंबर को गुरु गोबिंद सिंह के पुत्रों साहिबजादा बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह की शहादत पर वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। तो इस बार पहला वीर बाल दिवस मनाया गया है और प्रधानमंत्री मोदी ने वीर बाल दिवस पर मेजर ध्यानचंद स्टेडियम दिल्ली में पार्टिसिपेट भी किया है। तो ये याद रखना है कि 26 दिसंबर को अब हर साल वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। अच्छा, दिसंबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिख दिए हैं, तो आप एक बार वीडियो को पॉज करिए और इनको एक बार रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अपनी जेलों को मानवीकृत करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो अभी अरुणाचल प्रदेश अपने जेलों को मानवीकृत करने वाला पहला राज्य बना। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश बना तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अच्छा, अभी प्रधानमंत्री मोदी ने डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन ईटानगर में किया। अरुणाचल प्रदेश ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की। अरुणाचल प्रदेश में वालोंग मेले का आयोजन किया गया और पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी कहाँ राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे? तो प्रधानमंत्री मोदी अभी कर्नाटक में राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। राष्ट्रीय युवा सम्मेलन ये स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर आयोजित किया जाएगा। और स्वामी विवेकानंद जी की जयंती कब होती है? 12 जनवरी को। अच्छा, ये राष्ट्रीय युवा सम्मेलन का उद्घाटन कर्नाटक में होगा, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक सरकार ने खाना बदोश समुदायों के लिए विकास बोर्ड की स्थापना की है। कर्नाटक सरकार ने नौकरियों के लिए एक नया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कौशल पोर्टल तैयार किया है। कर्नाटक में तीन ट्रांसजेंडर सरकारी स्कूल शिक्षक के रूप में चुने गए। देश में सबसे अधिक स्थापित ग्रिड इंटरैक्टिव अक्षय ऊर्जा क्षमता कर्नाटक में है। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस को बेंगलुरु में हरी झंडी दिखाई गई और प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। कर्नाटक के दो डांस फेमस हैं, यक्षगण और डोलू कुनीता। अच्छा, कर्नाटक में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क। ये कर्नाटक के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीसवां एकलव्य पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है स्वस्ति सिंह को। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं स्वस्ति सिंह, ये एक साइकिलिस्ट हैं और इनको तीसवां एकलव्य पुरस्कार मिला है। अच्छा, खेल प्रतिभाओं को प्रोत्साहित करने के लिए ये एकलव्य पुरस्कार दिया जाता है। अभी rising star of the year पुरस्कार के लिए अंतिम पंघाल को नामित किया गया। अवनी लेखरा को para sports person of the year का पुरस्कार मिला है। गांधी मंडेला पुरस्कार से दलाई लामा को सम्मानित किया गया। अजीत अंजुम और आरफा खानम शेरवानी को कुलदीप नैयर पत्रकारिता सम्मान मिला है। फ्रांसीसी सरकार द्वारा अरुणा साईराम को सेवेलियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पी एन वासुदेवन किस बैंक के एमडी एंड सीईओ बने हैं? तो अभी इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ बने हैं पी एन वासुदेवन। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं पी एन वासुदेवन और यही इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ बने। अब इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? चेन्नई में। और अब इसके एमडी एंड सीईओ बन गए हैं P N Vasudevan. Next question है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस देश में ध्रुवीय भालू की संख्या में गिरावट दर्ज की गई? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ध्रुवीय भालू की संख्या में कनाडा में गिरावट दर्ज की गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब कनाडा, तो ये है मैप में कनाडा। कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। कनाडा की करेंसी क्या है? Canadian dollar. और कनाडा के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जस्टिन ट्रूडो। अच्छा, अभी कनाडा के कॉफी और बेकरी उत्पादों के मशहूर ब्रांड टिम हॉर्टन्स ने भारत में आउटलेट खोले हैं। कनाडा में हैंडगन के कारोबार को सीमित करने के लिए नया विधेयक पेश किया गया। और कनाडा की लेखक रूथ ओजेंकी ने 2022 का विमेंस प्राइज फॉर फिक्शन जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप किसने जीती है? तो अभी अरुणाचल प्रदेश के गेटो सोरा ने जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। गेटो सोरा ये मात्र सात वर्ष के हैं और इन्होंने ही ये जूनियर इंटरनेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है। ये हैं अरुणाचल प्रदेश के गेटो सोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूनेस्को टी डब्ल्यू ए एस के फेलो के रूप में चुना गया? तो प्रोफेसर के एस रंगप्पा को यूनेस्को टी डब्ल्यू ए एस के फेलो के रूप में चुना गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, professor K S Rangappa. Professor K S Rangappa ये मैसूर यूनिवर्सिटी के कुलपति हैं और विकासशील देशों में विज्ञान की उन्नति के लिए इनको यूनेस्को टी डब्ल्यू ए एस के फेलो के रूप में चुना गया। अब यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? आउड्रे अजोले। अच्छा, यूनेस्को के बारे में मैंने बता दिया। टी डब्ल्यू ए एस इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है the World Academy of Science. Next question है, हाल ही में पुष्प कमल दहल प्रचंड किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो नेपाल के अभी नए प्रधानमंत्री बने हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली के समर्थन से नए प्रधानमंत्री बने हैं। ये हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। अब अभी लियो वराडकर आयरलैंड के दूसरी बार प्रधानमंत्री चुने गए थे। दीना बोलुआटे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। कासिम जोमार्ट टोकायेव को कजाकिस्तान का फिर से राष्ट्रपति चुना गया। स्लोवेनिया की पहली महिला राष्ट्रपति नताशा पर्क मुसर चुनी गई।
इजराइल के नए प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू बने। Luiz Inacio Lula da Silva ये ब्राज़ील के नए राष्ट्रपति बने और यूके के नए प्रधानमंत्री बने हैं ऋषि सुनक। अच्छा, ये पुष्प कमल दहल प्रचंड नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? विद्या देवी भंडारी। अच्छा, इंडिया और नेपाल के बीच में कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? इंडिया और नेपाल के बीच में सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने राइट टू रिपेयर पोर्टल का अनावरण किया? तो केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने अभी राइट टू रिपेयर पोर्टल का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी के वैज्ञानिकों ने कृत्रिम हृदय तैयार किया है? आर्टिफिशियल हार्ट ये आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिकों ने तैयार किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप में उनचास किलोग्राम महिला वर्ग में मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता है? तो इंडियन रेसलिंग फेडरेशन विश्व चैंपियनशिप में उनचास किलोग्राम महिला वर्ग में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरनेशनल स्पेस रजिस्ट्री ने किसके नाम पर एक तारे का नामकरण किया है? तो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर इंटरनेशनल स्पेस रजिस्ट्री ने एक तारे का नामकरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और आपको पता है अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती को गुड गवर्नेंस डे यानी कि सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय खेल मंत्री ने कहां खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो हमारे केंद्रीय खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर, इन्होंने अभी कर्नाटक में खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे काला पानी के लिए वर्ष 2022 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? तो एम राजेंद्रन को अभी काला पानी के लिए वर्ष 2022 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में आईपीएल इतिहास में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो सैम करन आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राशन कार्ड धारकों को एक हजार रुपए पोंगल उपहार के रूप में देने की घोषणा की है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.